नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका आश्रम यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करेंगे चिंता रेखाएँ, प्रभाव रेखाएँ या फिर जिसे राहु रेखाएँ कहते हैं। ये लगभग बारह प्रकार की होती है। ये हमेशा जातक को नुकसान नहीं देती। इसमें से कुछ रेखाएँ काफ़ी शुभ होती है जो जातक को नुकसान के जगह बहुत अच्छे प्रभाव में ला देती है। ये रेखाएँ छोटी होती इसके अलग प्रभाव होते हैं। जब ये लंबी हो जाती है तो इसके प्रभाव अलग हो जाते हैं। जब ये बिल्कुल स्ट्रेट रूप से इस प्रकार से रहती है तो इसके प्रभाव अलग हो जाते हैं। और जब ये इस प्रकार से लहरदार हो या कर्व के आकार में हो तो इसके प्रभाव अलग हो जाते हैं। इसके शुभ अशुभ में अंतर। आज इसी पर हम बात करेंगे। आज बात करते हैं, ये हमारा शुक्र क्षेत्र जो सबसे बड़ा क्षेत्र होता है, शुक्र क्षेत्र रेखा का अर्थ है जो यहाँ आयु रेखा पर छू के छोड़ दे या फिर इसके नज़दीक में आके छोड़ दे, या फिर आयु रेखा से निकले इधर भी, इस साइड भी ये रेखाएँ हो सकती है, प्रभावक रेखाएँ इस तरह से भी हो सकती है, इसकी भी हम बात करेंगे। और कुछ रेखाएँ काफ़ी लंबी हो सकती है, लंबी लंबी रेखाएँ, ऐसी रेखा भी देखने को मिलती है, सूर्य रेखा को काट दे, शनि को काट दे, इस प्रकार की रेखाएँ देखने को मिलती है। रेखाएँ काफ़ी खतरनाक होती है जो बहुत नुकसान पहुंचाती है लोगों को। इसी के विषय में हम बात करेंगे। चलिए शुरू करते हैं आज। छोटी चिंता की रेखाएँ क्या होती है, इस पे सबसे पहले ये छोटी चिंता की रेखाएँ, जो छोटी छोटी रेखाएँ ये जो दिख रही है यहाँ पर, जो इस प्रकार से जाके हथेली पे यहाँ जाके रुक रही है, ये देखिए आयु रेखा पे जो रुक जाए, ऐसी रेखाएँ आपको बहुत बड़ा नुकसान तो कभी नहीं पहुँचा सकती है, लेकिन ये आपके लिए समस्या उत्पन्न अवश्य करेंगे जीवन में। ये रेखाएँ खास करके आपके निकट के लोगों द्वारा किए जा रहे, उत्पन्न किए जा रहे समस्याओं को दिखलाता है, जिसमें आपके घर के सदस्य हो सकते हैं, आपके रिश्तेदार हो सकते हैं, कभी-कभी आपके पड़ोसी और मित्र भी हो सकते हैं। घर के लोग, रिश्तेदार जो आपके जीवन में हस्तक्षेप करेंगे प्रत्यक्ष रूप से या फिर अप्रत्यक्ष रूप से, परोक्ष रूप से या प्रत्यक्ष रूप से, ये समस्या उत्पन्न करेंगे, आपकी स्वतंत्रता को बाधित करेंगे। मतलब हर कार्य में अपना टांग अड़ा देंगे। आप कुछ काम करना चाहेंगे, वो अपना बुद्धि समझाएँगे, ऐसे कर लो, ऐसे कर लो, या आप कुछ कर रहे हैं उसमें अड़ंगा लगा देंगे, मतलब आपकी बात को काटेंगे और आपके कार्य में आपकी स्वतंत्रता को बाधित करके समस्या उत्पन्न करेंगे। ये छोटी रेखाएँ, अंदर की छोटी रेखाएँ। बाहर के विषय में हम बात करेंगे, ये टॉपिक बहुत बड़ा होने वाला है, जहाँ तक संभव है मैं शॉर्ट में आज बता रहा हूँ। ये छोटी रेखाएँ ये कहती है। अब है कि हथेली में तो कई रेखाएँ होती है, सबों का अपना प्रभाव होता है। किसी रेखा का क्षीण प्रभाव होता है, किसी का अस्तित्व होता है। इसी जगह हमारी जो है रेखा के पास आयु रेखा भी होती है। ये देखिए, इस आयु रेखा को काटती है, ये हमारी भाग्य रेखा होती है। भाग्य रेखा को भी ये रेखा क्रॉस करती है, मस्तिष्क रेखा।
कभी-कभी हृदय रेखा को भी क्रॉस करती हुई प्रतीत होती है। तो ये मूल रेखाएँ हैं, इनको ये रेखाएँ जाके डिस्टर्ब करती है और हमें उसका क्या-क्या नुकसान होता है। ये रेखाएँ ऐसा नहीं कि सिर्फ नुकसान पहुंचाती है, ये कभी-कभी लाभ भी पहुंचाती है। इसके विषय पर अभी हम बात करेंगे कि ये लाभ कब पहुंचाती है और नुकसान कब पहुंचाती है। बड़ी रेखाएँ, चलिए अब जब एक रेखा पार दिए तो इससे बता दी, जब ये लंबी रेखाएँ इस प्रकार से निकल के शनि पर चले जाए तो ये, ये यहाँ पर आपका लाभ हो सकता है, लाभ का कारण हो सकता है। चूँकि ये रेखा करीब करीब आपके भाग्य रेखा के पैरेलल हो जाए, माने कुछ इस प्रकार से, ये देखिए भाग्य रेखा के पैरेलल हो जाए। रेखा शुक्र क्षेत्र से तो निकली लेकिन ये भाग्य रेखा के पैरेलल हो गई। अब ये जो है चिंता की रेखाएँ आपको नुकसान नहीं करेगी, ये रेखाएँ आपके लिए लाभ का कारण बनेगी। ये पैरेलल, ये शुभ फल आपके भाग्य में वृद्धि करेगी, आपके मित्र और सहयोगी जो हैं साथ वाले वो आपके कार्य में मदद करेंगे। तो ये यहाँ पर एक पॉजिटिव इम्पैक्ट हो गया, ये एक शुभ फल देती है। लेकिन जब यही शनि पर पहुँचने वाली ये रेखाएँ यहाँ से निकले और ये इस प्रकार से पहुँच गई तो ये शुभ फल नहीं देता है, ये दुर्घटना को भी दिखलाता है। ये शुभ फल नहीं, ये दुर्घटना को दिखलाता है। क्योंकि अगर भाग्य रेखा के साथ पैरेलल के रूप में पहुँचती है, पैरेलल मान होता है समांतर अवस्था में, बिल्कुल बिल्कुल इस अवस्था में या इस, तो ये शुभ स्थिति में होती है। जब ये रेखाएँ यहाँ से निकलकर आपकी आयु रेखा को क्रॉस करते हुए गुरु पर्वत पे पहुँच जाइए, देखिए जब ये गुरु पर्वत पर पहुँच जाती है तो इसके विषय में क्या है, ऐसा व्यक्ति अभिमानी होता है, अभिमानी, बहुत अभिमानी जिसे कहते हैं, कुछ ऐसी ही प्रवृत्ति का होता है। बहुत अभिमानी के साथ साथ इसकी महत्वाकांक्षा काफ़ी उच्च होती है, क्योंकि गुरु जो है हमेशा ये प्रयास होता है गुरु का कि वो नेतृत्व करे, जहाँ भी रहे वह सबका मुखिया रहे, वो उसका हेड रहे। लीडरशिप की भावना होती है, नेतृत्व करने की भावना होती है। और गुरु पर्वत अगर अत्यधिक उच्च अवस्था में हो गया तो ऐसे जातक में डिक्टेटरशिप, तानाशाही की भी प्रवृत्ति होती है। मतलब अपनी बातें दूसरे पर हमेशा थोपने का प्रयास करता है। लेकिन अगर अन्य साइन गुड हो, जैसे कि आपकी अन्य रेखाएँ अच्छे अवस्था में हो, तो इसका नुकसान जो है कम होता है। इस बात पर हमेशा ध्यान रखेंगे। चाहे कोई भी रेखा हो, ये शनि पर ही क्यों नहीं पहुँच जाए, यहाँ जाके कट क्यों नहीं जाए, ये सारी रेखाएँ एक दूसरे को काट दे आपकी भाग रेखा को, लेकिन आपके हाथों की ग्रहों की स्थिति, हाथों में अवस्थित ग्रहों की स्थिति जो है अच्छी है, अन्य रेखाएँ आपकी बहुत अच्छी अवस्था में है, आयु रेखा बहुत अच्छी अवस्था में है, तो इसके नुकसान कम होते हैं, ये हमेशा ध्यान में रखना है। लेकिन आपकी हथेली के ग्रह नक्षत्र और अन्य रेखाएँ अगर निगेटिव अवस्था में है तो आपको नुकसान भी अधिक होने वाला है। कहा जाता है ना, अगर कोई एक व्यक्ति कमज़ोर है, अगर उसको अगर थोड़ा सा भी नुकसान हो गया तो उसके लिए बड़ा नुकसान होता है। तो कुछ ऐसी ही स्थिति बनती है कि आपके हथेली के ग्रह नक्षत्र और रेखाएँ कमज़ोर अवस्था में पहले से थी, ऊपर से इसमें बड़ी बड़ी ये चिंता की रेखाएँ और राहु की रेखाएँ आ गई, ये तो आपको जो है पूर्ण रूप से नुकसान देने वाली है। लेकिन जब आप जब आप मजबूत अवस्था में होती हैं तो आपको नुकसान कम होता है। तो कुछ ऐसा ही बातें यहाँ पर भी होती है। अब बात करें कि सूर्य पर्वत पर जब ये रेखा यहाँ से निकल कर सूर्य पर्वत पर पहुँच जाइए, देखिए इस प्रकार से सूर्य पर्वत पर पहुँच जाता है। अगर ये रेखा, इसके विषय में कहा गया है कि बिल्कुल सीधी और स्पष्ट रूप से पहुँचे सूर्य पर, तो ये एक पॉजिटिव साइन माना जाता है। इसके मित्र और कुटुंब जो है यश, ये लोग हेल्प करते हैं, ऐसे जातक को यश मान प्रतिष्ठा भी प्राप्त होता है।